स्नातकोत्तर शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण ही नहीं है। इन लोगों को कौन नियुक्त किया? Atul Prasad और KK Pathak ने नियुक्त किया।
सबको तो फर्जी में किया है आपने, भर भर के भर भर के कंप्यूटर साइंस में भर भर के भैया, एक एक नहीं भैया, एक दो चार रहे ना तो हम आपको बताएं हजारों की संख्या में है।
फर्जी है।
BPSC के मनमाना और KK Pathak का तानाशाही के कारण ये बिना दस्तावेज सत्यापन का रिजल्ट दे दिया गया और फर्जी घुस गए और फर्जी जाकर के स्कूल में पढ़ाने लगे। अब उनका दस्तावेज सत्यापन हो रहा है, अब उनको निकाला जा रहा है।
मेरे इतना नंबर ला के लड़का बोर्ड पे है, उतना ही नंबर ला के हम आज के डेट में रोड पे है। अगर बहुत सारे ऐसे अयोग्य अभ्यर्थी को अगर आप निकाल रहे हैं तो हम लोग इसे योग्य अभ्यर्थियों से वो सीट को भरिए। हम यहाँ पे भीख नहीं मांग रहे हैं।
डेडलाइन कट ऑफ जो तय किया गया है BPSC के द्वारा, उस मानक के ऊपर है हम लोग मेरिट में, मगर अयोग्य को जो उन्होंने अंदर कर दिया उनके वजह से जेन्युइन कैंडिडेट का सीट मारा गया और गलत लोग आज बोर्ड पे हैं।
अच्छा, अच्छा,
आंख में आंख डाल के अपना हक ले लेंगे हम, हक ले लेंगे क्योंकि हम अपने जगह पे सही हैं।
हक ले लेंगे,
वो नहीं करेंगे तो हमारे राम आएंगे, वही करेंगे, बिल्कुल आएंगे, जनवरी में आ रहे हैं।
राम आएंगे। लगातार आप सुनते होंगे कि BPSC के जो तमाम शिक्षक अभ्यर्थी हैं वो संघर्ष कर रहे हैं, अपनी मांग को लेकर के लगातार रोड पे आते हैं और सरकार से और जो अपर मुख्य सचिव हैं KK Pathak और जो BPSC के अध्यक्ष हैं Atul Prasad, उनसे लगातार सवाल करते हैं। आज भी कई सारे छात्र वैसे ही हैं BPSC के जो हमारे साथ हैं और लगातार नाराजगी अपना व्यक्त कर रहे हैं। हम बात करेंगे क्या मामला है आप लोग को, बार बार आप लोग रोड पे आ जाते हैं, कभी धरना पे बैठ जाते हैं, क्या नाम हुआ आपका?
देखिए, ये संजीव नाम हुआ मेरा और योग्य शिक्षक अभ्यर्थी संघ के संयोजक हुए। ये BPSC T R E one का जो एग्जाम हुआ, एग्जाम के बाद पहले डॉक्यूमेंट्स को अच्छे से वेरिफिकेशन करना था और डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन करके जो भी फर्जी हैं, अयोग्य हैं, उनको बाहर करके योग्य अभ्यर्थियों की एक सूची बनानी थी और उस सूची को फिर शिक्षा विभाग भेजना था और शिक्षा विभाग उसको फिर वेरीफाई करती, उसके बाद में नियुक्ति पत्र का वितरण करना था। लेकिन ये कहिए कि BPSC के मनमाना और KK Pathak का तानाशाही के कारण ये बिना दस्तावेज सत्यापन का रिजल्ट दे दिया गया और फर्जी घुस गए और फर्जी जाकर के स्कूल में पढ़ाने लगे। अब उनका दस्तावेज सत्यापन हो रहा है, अब उनको निकाला जा रहा है। तो हम लोगों ने रिजल्ट से पहले जाकर के अब BPSC के चेयरमैन से मिला था और कहा था कि जितने भी फर्जी हैं उनको पहले बाहर करिए, नहीं तो आप बता रहे हैं कौन है फर्जी।
कौन है फर्जी? हाँ,
BPSC के एग्जाम में आपको चाहिए था STET का सर्टिफिकेट और STET का एग्जाम हुआ था दो हज़ार उन्नीस में और दो हज़ार उन्नीस के बाद में जिनका शैक्षणिक योग्यता पूरा हुआ वो है फर्जी।
अच्छा, हाँ, हाँ, अच्छा,
और दो हज़ार तेईस में जो STET का एग्जाम हुआ और STET दो हज़ार तेईस के के आधार पर जो नियुक्त हो, हो, हुए हैं BPSC टीआरई वन में, वो है फर्जी।
हाँ,
ये फर्जी का सूची है, देखिए अब निकाला जा रहा है।
क्या है ये सूची?
अब देखिए ये औरंगाबाद का ये डी ई ओ का लेटर है, इसमें देखिए कंप्यूटर साइंस में क्या करा, स्नातकोत्तर नहीं है, स्नातकोत्तर शिक्षक पात्रता परीक्षा के बाद उत्तीर्ण है, स्नातकोत्तर शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण ही नहीं है। इन लोगों को कौन नियुक्त किया? Atul Prasad और KK Pathak ने नियुक्त किया। यह देखिए दरभंगा का है, इसको हटाया गया, कंप्यूटर साइंस में यह हटाया गया। यह देखिए मोतिहारी का लिस्ट है, बीटेक उसका क्लियर नहीं है, उसको जो है नियुक्ति पत्र दिया गया है और अब हटाया जा रहा है। देखिए बीटेक का अंक पत्र नहीं है, एस टी टी का प्रमाण पत्र संलग्न नहीं है। कौन किया?
मतलब जिसका STET कंप्लीट नहीं हो वो भी नौकरी कर रहा है।
नौकरी कर रहा है, अब उसको हटाया जा रहा है। तो ये आपको यही काम पहले करना चाहिए ना। देखिए BPSC का जो विज्ञापन है, BPSC का विज्ञापन का पॉइंट नाइन कहता है कि पहले BPSC का दस्तावेज सत्यापन करना है, संतुष्ट होना है और अयोग्य को बाहर करके योग्य को सूची बनाना है।
अच्छा,
और फिर पॉइंट सेवन कहता है कि वो लिस्ट जब शिक्षा विभाग को जाएगी तो शिक्षा विभाग को अपने स्तर से जांच पड़ताल करना है और संतुष्ट होना है।
आप लोग का रिजल्ट हुआ था?
अरे रिजल्ट होता तो यहाँ की क्या करते भाई, गर्दन नहीं हुआ।
नहीं हुआ रिजल्ट।
BPSC एक कट ऑफ तय की है कि हर कैटेगरी का, कि इस कैटेगरी में इतना मार्क्स चाहिए। अब इतना जो मार्क्स ला लिए, ठीक है, तो जितना मार्क्स पार कर गए वो अब एलिजिबल हो गए, और जो उससे कम मार्क्स लाए वो एलिजिबल नहीं हुए। अब एलिजिबल कैंडिडेट में जितने सीट हैं उस सीट को भरना है। तो आप BPSC का परीक्षा अगर मान लीजिए कि पास कर जाते हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि आप मेरिट में आ जाते हैं। समझ रहे हैं ना चीजों को।
मतलब आपका कहना है कि जो मार्क्स कम है, आपका कितना मार्क्स कम है?
मेरा एक नंबर कम है, किस
कम नहीं है, मार्क्स कम कैसे है? हम लोगों ने इनका भी मार्क्स, ये जो डेडलाइन कट ऑफ जो तय किया गया है BPSC के द्वारा, उस मानक के ऊपर है हम लोग
कम नहीं है।
अच्छा, हाँ,
मेरिट में, मगर अयोग्य को जो उन्होंने अंदर कर दिया उनके वजह से जेन्युइन कैंडिडेट का सीट मारा गया और गलत लोग आज बोर्ड पे हैं।
अच्छा, हाँ, तो मतलब आप जिस कैटेगरी में आपको रिजल्ट देना चाहिए उससे ज्यादा नंबर है आपका।
जी ज्यादा नंबर है जो इन्होंने मिनिमम डेडलाइन बनाया है अपने तरफ से, उस क्वालिफाइंग मार्क्स से हम लोग बहुत ऊपर हैं।
अच्छा, फिर आप लोग का क्यों नहीं हुआ?
फर्जी के चलते
अरे भाई हमसे सुनिए क्यों नहीं हुआ, आप बहुत ज्यादा सवाल पूछते हैं। इसलिए नहीं हुआ कि मान कर चलिए कि जो BPSC ने जो कट ऑफ तय किया उसमें दो सौ लड़के पास कर गए, ठीक है, और BPSC का पास सीट कितना है डेढ़ सौ, ठीक है। अब जो डेढ़ सौ डेढ़ सौ का ही रिजल्ट होगा, दो सौ लड़के पास तो कर गए हैं, पचास को तो छटना है, लेकिन जो डेढ़ सौ जो बहाली हुआ मान के चलिए, और उस डेढ़ सौ में पचास को फर्जी का बहाली हो गया, ठीक है, जो योग्यता नहीं रखते थे। अब वो पचास को जब हट जाता तो बाकी जो पचास को जो बचा हुआ है ये रिजल्ट में चला जाते हैं। मामला यही है, समझ रहे हैं ना चीजों को।
ये है, आपको कहना है कि फर्जी वालों को नहीं लो, योग वाला को लो, जिसके पास STET हो।
नहीं लो योग्य को लो, यही बात, STET हो, यही मामला है, ठीक है।
उसका पूरा हो फॉर्म भरने से पहले, एकेडमिक क्वालिफिकेशन जो BPSC शिक्षा विभाग के द्वारा जो मानक तय किया गया था, उस पैमाना को आप फुलफिल कर रहे हैं, तभी आप उस फॉर्म को अप्लाई कर सकते थे STET नाइनटीन वाले को। लेकिन वो लोग भी STET नाइनटीन के फॉर्म को फिल कर दिए जो उस टाइम दो हज़ार उन्नीस में एकेडमिक क्वालिफिकेशन को पूरा नहीं कर रहे थे। ये शिक्षा विभाग की सबसे बड़ी ब्लंडर है।
क्या कहिएगा आप शिक्षा विभाग को?
हम क...
अब हम क्या कहना है, इधर आइए ना, हम बताते हैं क्या कहना है।
हाँ, क्या कहिएगा?
हम शिक्षा विभाग को यह संदेश देना चाहेंगे कि आप, हम ये नहीं कह रहे कि हम जो चाह रहे हैं वो हो, हम कह रहे हैं कि आपने जो पैमाना तय किया है, जो आपने नोटिफिकेशन जारी किया है, उस पर आप कायम रहिए और उस उस मानक को देखते हुए जो आपने तय किया है, जो शिक्षा विभाग ने तय किया है, जो BPSC ने तय किया है, उसका पालन करिए।
कायम रहिए,
और पालन करते हुए आप जो डेटा को चुराने के, अब जो फर्जी लोग घुस गए उनको कुछ लोग हट चुके हैं और पचास परसेंट परसेंट लोग अभी भी जो एक स्कूल में हैं, तो उन स्कूल वालों को जो फर्जी तरीके से घुस गए, जिनको स्कूल अलॉट हो गया है, उनको जल्दी हटाइए और उनको हटा के और जो मेरिटोरियस कैंडिडेट है उनका जल्दी से जल्दी रिवाइज मेरिट लिस्ट जारी करिए।
नहीं करेंगे तो
नहीं करेंगे तो आंदोलन अनवरत आंदोलन चलेगा, अनिश्चितकालीन आंदोलन, और आंख में आंख डाल के अपना हक ले लेंगे हम, हक ले लेंगे, क्योंकि हम अपने जगह पे सही हैं।
अनिश्चितकालीन हक ले लेंगे, चाहे do and die नहीं करना पड़े।
Do and die, क्यों नहीं भाई, हम अपने हक की लड़ाई है। बिहार का भविष्य चौपट हो रहा है।
वहीं हम लोग से हमारा अधिकार छीन लिया है, हम लोगों का कलम छीन लिए हैं। हम लोगों का शिक्षक का अधिकार क्या होता है? कलम होता है। अगर आपके पास मास कम्युनिकेशन की डिग्री नहीं होती तो क्या आपके पास माइक होता है? नहीं ना होता है। तो बहुत सारे ऐसे लोगों के पास STET उन्नीस की डिग्री नहीं है, और जिसके जिसके पास उन्नीस की डिग्री भी है, सर्टिफिकेट है, लेकिन उन्नीस के बाद उनकी शैक्षणिक योग्यता है, वैसे वैसे लोग आज के डेट पे बोर्ड पे हैं। और वैसे वैसे लोगों को हर एक जिला का डी ई ओ चिन्हित करके निकाल भी रहा है, तो वो सीटें वैकेंट हो गई हैं। तो
अगर अगर आपकी मांग नहीं पूरी करेंगे तो आप क्या करेंगे?
नहीं पूरी करेगी तो न्यायपालिका है अपना, आ, हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट नहीं सुनेगा सुप्रीम कोर्ट है, कहीं ना कहीं तो बातें सुनी जाएगी ना। ये तो है नहीं कि अंधेर नगरी चौपट राजा है, टकेसर भाजी टकेसर खाजा, जो आया सो लेके चला गया।
अच्छा, ये सब नहीं चलेगा, बिहार है।
ये सब कैसे चलेगा? बिहार है तो उससे क्या हुआ, लोकतंत्र है, समझे ना। आप भी चौथा स्तंभ में माने जाते हैं लोकतंत्र के, ठीक है। तो ये लोकतंत्र है, ये हमारा अधिकार है, हक है, ठीक है। हम यहाँ पे भीख नहीं मांग रहे हैं। मेरे इतना ना,
क्या कहेंगे आप BPSC से और शिक्षा विभाग से?
मैं यही कहूँगा कि जितना नंबर दूसरा लड़का ला, मे, मेरे इतना नंबर ला के लड़का बोर्ड पे है, उतना ही नंबर ला के हम आज के डेट में रोड पे है। अगर बहुत सारे ऐसे अयोग्य अभ्यर्थी को अगर आप निकाल रहे हैं तो हम लोग जैसे योग्य अभ्यर्थियों से वो सीट को भरिए। अगस्त में आप क्यों टी आर ई थ्री करवाना चाहते हैं? अगर हम लोग जैसे कैंडिडेट अगर नहीं होते तब आप टी आर ई थ्री करवा, टी आर ई फोर करवा, उससे क्या मतलब था हमको? जब योग्य अभ्यर्थी है, इनसे सीट भरिए, उसके बाद आप जो भी सीट खाली बचती है आप करवाते रहिए। जब सीट वैकेंट है और जब योग्य अभ्यर्थी हैं तो उससे अपना रिजल्ट भरेंगे, तो क्यों नहीं लड़ेंगे भाई अपने हक के लिए?
लड़ेंगे, जीतेंगे। अच्छा,
अच्छा, आपसे आप अपने हक के लिए नहीं लड़ेंगे?
आपका हम माइक छीन के भाग जाएंगे तो आप मेरे पीछे नहीं आएंगे पकड़ने के लिए, आपका अधिकार न है जी ये।
कब तक धरना पे रहिएगा?
अनवरत चलेगा। यदि ये गवर्नमेंट हमारी बात या सरकार या आयोग हमारी बात को नहीं सुनेगी तो हम लोग शांतिपूर्ण आंदोलन रेगुलर करेंगे, डेली करेंगे। और डेली जो है कि सरकार की कम, अरे सर सबसे बड़ी बात तो ये है कि हम लोग तो ऐसे लोग हैं जो आपकी कमी को सामने से बता रहे हैं, इसको सुधार लो आप, सिस्टम सही कर लो आप। क्यों बिहार को बर्बाद करने पे आप लोग तुले हुए हो? क्यों डेटा फर्जी को फर्जियों को आप अंदर करवा के आप काउंट करवा रहे हो कि हमने वैकेंसी करा लिया, इतना वैकेंसी हो गई, उतने आंकड़ों का खेल मत खेला करिए सर। एक लाख बीस हजार तीन सौ छत्तीस का आपने रिजल्ट दिया है, आपने एक लाख बीस हजार तीन सौ छत्तीस में आप ये तो देखो कितने लोगों को आपने ओरिजिनल में नियुक्त किया है, सबको तो फर्जी में किया है आपने, भर भर के भर भर के कंप्यूटर साइंस में भर भर के भैया, एक एक नहीं भैया, एक दो चार रहे ना तो हम आपको बताएं हजारों की संख्या में है, सब फर्जी हैं एकदम, जिनको ये नहीं पता है कि भैया हमको ये आयोग के रिजल्ट के गलती से हुआ है, आयोग के रिजल्ट के वजह से जो है कि वो चीज सर गवर्नमेंट ने मान ली, बिहार सरकार ने मान ली और उनकी ज्वाइनिंग जो है कि पक्की करा करके डायरेक्ट उनको ज्वाइन करा के स्कूल में भेज दिया।
फर्जी है। चलिए, सब फर्जी। ये किसकी गलती से हुआ?
हालांकि ये नहीं करना चाहिए। हमारी मांग सिंपल सी है सर, हमारी मांग यही है कि आप जो है कि प्लीज़ आप रिवाइज रिजल्ट जो इतने भी फर्जी को आप अनएलिजिबल को छांट रहे हैं उनको छांट करके हमारा रिवाइज रिजल्ट दीजिए सर, हमें अपने सिस्टम में करवाइए।
आशा है
आशा बिल्कुल पूरा विश्वास है, वो नहीं करेंगे तो हमारे राम आएंगे, वही करेंगे, बिल्कुल आएंगे।
राम आएंगे,
जनवरी में आ रहे हैं आपको चौबीस तारीख, क्या है नहीं भरोसा है भैया।
तो राम पे भरोसा है। तेजस्वी यादव क्या बोले कि आपको कोई बीमारी होगा तो अस्पताल जाइए या मंदिर जाइएगा?
ठीक, देखिए देखिए उनकी सोच अपनी अलग है, हमारी सोच अलग है सर।
चलिए, हम यहाँ राजनीति,
वो कहाँ वो कहाँ वो डिप्टी सी एम है, हम कहाँ रोड पे एक भटकते हुए बेरोजगार शिक्षक हैं सर, उनसे हमारी क्या तुलना तुलना है।
चलिए, तो आशा है, कर रहे हैं, आशा है, अगर नहीं मांग पूरा करेंगे तो रोड पे उतरेंगे और अनिश्चितकालीन धरना देंगे। देखिए सब कैसे यहाँ इकट्ठा हुए हैं, दिखा दीजिए आप सब। इन लोग जो सब शिक्षक अभ्यर्थी हैं और कह रहे हैं कि पूरा फर्जीवाड़ा हुआ है रिजल्ट में, और ये चाह रहे हैं कि जो फर्जी है, जो स्टेट पास नहीं अभ्यर्थी थे शिक्षक अभ्यर्थी, उन लोगों का जॉब हुआ है और हम लोग स्टेट पास है और नंबर उतना ही है, लेकिन आज हम लोग रोड पे हैं, न्याय की गुहार लगा रहे हैं। बहरहाल अपनी प्रतिक्रिया वो नीचे कमेंट बॉक्स में दे, फेसबुक पे देख रहे हैं हम लोगों को शेयर कर लें, यूट्यूब पे देख रहे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।